आज की वीडियो में जो refrigerator मैं आपके लिए लेकर आया हूं वो ये नहीं, ये वाला refrigerator है। और ये refrigerator इंडिया में सबसे कम पावर कंज्यूम करने वाला refrigerator है। कम पावर कंजप्शन के साथ साथ ये refrigerator वैल्यू फॉर मनी है, ड्यूरेबल है, बहुत अच्छी कूलिंग करता है और देखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव भी है। यानी कि ये एक डिजाइनर refrigerator है। इस refrigerator की देखभाल किस तरह से करनी है ताकि ये refrigerator सालों साल चलता रहे, हम इस बारे में भी बात करेंगे। आप मुझे 10 मिनट का समय दीजिए। इस 10 मिनट में मैं आपको हर एक ज़रूरी बात बताऊंगा ताकि चाहे आप refrigerator ऑनलाइन परचेज करें या फिर ऑफलाइन परचेज करें, refrigerator परचेज करते समय आप हर एक इंपॉर्टेंट बात का ध्यान रख सकें। जो refrigerator मैं आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं, ये refrigerator पूरे साल में सरप्राइजिंगली सिर्फ 104 यूनिट इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। जी हाँ, हम बात करेंगे LG refrigerator की, जिसमें हमें स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर दिया गया है, जिसकी कैपेसिटी 190 लीटर है। ये एक 5 स्टार refrigerator है। मॉडल नंबर आपकी स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पर दिया है। और ये एक सिंगल डोर refrigerator है। अगर आप एक सिंगल डोर refrigerator परचेज करने जा रहे हो तो आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपने इस refrigerator को हर एक दिन छोड़कर दूसरे दिन डीफ्रॉस्ट करना है, क्योंकि आजकल अच्छे रेफ्रिजरेटर्स में कंप्रेसर के ऊपर एक प्लास्टिक कंटेनर दिया रहता है। जब हम fridge को डीफ्रॉस्ट करते हैं तो freezer में जो आइस पिघलती है उसका पानी इस प्लास्टिक कंटेनर में डिपॉजिट हो जाता है। अगर हम एक दिन छोड़कर दूसरे दिन fridge को डीफ्रॉस्ट करेंगे तो इस कंटेनर में थोड़ा पानी आएगा और कंप्रेसर की हीट से ये पानी इवेपोरेट हो जाता है। लेकिन अगर हम बहुत दिनों के बाद डीफ्रॉस्ट करेंगे तो हमारे freezer में ज़्यादा बर्फ़ होगी और ज़्यादा बर्फ़ के पिघलने से इस कंटेनर में ज़्यादा पानी आएगा। लेकिन कंप्रेसर की हीट इतनी ज़्यादा नहीं होती कि वो ज़्यादा पानी को इवेपोरेट कर सके, इसलिए उस केस में हमें मैनुअली इस कंटेनर को एम्प्टी करना पड़ेगा, जो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होता है। इसलिए मैं स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करूंगा कि अगर आप सिंगल डोर refrigerator परचेज करते हैं तो आपने इस refrigerator को एक दिन छोड़कर दूसरे दिन डीफ्रॉस्ट जरूर करना है। अब हम बात LG के इस टॉप रेटेड और बेस्ट सेलर मॉडल की करते हैं। इस refrigerator में हमें स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर दिया गया है और इस स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर की वजह से ये refrigerator लेस पावर कंज्यूम करता है, लेस नॉइज प्रोड्यूस करता है और इसकी ड्यूरेबिलिटी भी बढ़ जाती है। ये स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर सेंस करता है कि हमारे refrigerator में सामान कितना है। अगर ज्यादा सामान होगा तो ये स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर ज्यादा कूलिंग देगा, जिसकी वजह से हमारे fridge में रखा हुआ हर एक आइटम अच्छे से ठंडी हो जाएगी। और अगर हमारे refrigerator में सामान कम होगा तो ये स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर कम कूलिंग करेगा, इसलिए पावर कंजप्शन भी कम होगी। इसी तरह से अगर हमारे refrigerator का डोर बार बार खोला जा रहा है तो जो ठंडी हवा fridge में होगी वो बाहर निकल जाएगी, इसलिए fridge के अंदर की हवा को फिर से जल्दी ठंडा करने के लिए ये स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर ज्यादा कूलिंग करेगा। और जब हमारे fridge के अंदर की हवा अच्छे से ठंडी हो जाएगी तो ये अपनी कूलिंग को कम कर देगा। इस तरह से फिर से पावर कंजप्शन कम होगी। तो LG का ये smart inverter compressor really fantastic है। LG के refrigerator में एक और यूनिक फीचर है। अगर आपके एरिया में लो वोल्टेज है तो भी ये refrigerator काम करेगा, और अगर आपके एरिया में पावर फ्लक्चुएशन काफी ज्यादा है तो भी ये refrigerator इजीली काम करेगा, क्योंकि इस refrigerator की ऑपरेटिंग वोल्टेज है 90 टू 310 वोल्ट्स, यानी कि ये refrigerator कम वोल्टेज को भी हैंडल कर सकता है और अगर वोल्टेज ज्यादा आ जाए तो ये refrigerator उसे भी हैंडल कर सकता है। इसी वजह से इस refrigerator के साथ हमें स्टेबलाइजर यूज करने की जरूरत नहीं है। एक सरप्राइजिंग बात बताऊं तो LG इकलौती ऐसी कंपनी है जिसका refrigerator 90 वोल्ट्स की पावर पर भी वर्क कर सकता है और किसी भी कंपनी का refrigerator इतनी कम वोल्टेज पर वर्क नहीं कर सकता। और अगर हमारे घर में वोल्टेज 90 वोल्ट से भी कम हो जाए तो हमारा refrigerator ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा और जैसे ही वोल्टेज 90 से ज़्यादा होगी ये हमारा refrigerator फिर से ऑन हो जाएगा। इसी तरह से LG का refrigerator 310 वोल्ट्स को भी हैंडल कर सकता है और किसी भी कंपनी का refrigerator इतनी ज़्यादा वोल्टेज को हैंडल नहीं कर सकता। तो वोल्टेज फ्लक्चुएशन को हैंडल करने के मामले में LG का कोई भी कंपैरिजन नहीं है। इसलिए अगर आपके एरिया में वोल्टेज की फ्लक्चुएशन रहती है तो आपको LG के refrigerator ही परचेज करना चाहिए। वीडियो में आगे मैं आपको इस refrigerator के पॉजिटिव पॉइंट्स, नेगेटिव पॉइंट्स और इस refrigerator के अंदर का डिजाइन भी दिखाऊंगा, लेकिन पहले हम इस refrigerator की स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। इस refrigerator का ग्रॉस वॉल्यूम है 190 लीटर, लेकिन एक्चुअली में जो हमें स्टोरेज के लिए स्पेस मिलता है वो हमेशा ग्रॉस वॉल्यूम से थोड़ा सा कम होता है। इस refrigerator का स्टोरेज वॉल्यूम जो एक्चुअली में हमें मिलता है वो है 180 लीटर्स और जो वेजिटेबल बॉक्स इसमें हमें दिया गया है उसकी कैपेसिटी है 12.6 लीटर्स। ये refrigerator 5 स्टार रेटेड है, इसलिए हाईली एनर्जी एफिशिएंट है। इससे ज्यादा एनर्जी एफिशिएंट refrigerator नहीं आते। इस refrigerator में हमें फास्टेस्ट आइस मेकिंग का फीचर भी दिया गया है। कंपनी क्लेम करती है कि इस refrigerator में सिर्फ 108 मिनट्स में आइस बन सकती है। इस refrigerator में हमें जो स्टैंड दिया गया है उसके साथ एक ड्रॉर भी दिया गया है। ये drawer extra storage space provide करता है। इस ड्रॉर में fridge की ठंडी हवा नहीं आती है, लेकिन इस ड्रॉर में हम जनरल आइटम्स रख सकते हैं जैसे अनियंस, पोटैटोस या फिर वो वेजिटेबल्स जिन्हें कूलिंग की जरूरत नहीं है। इस बेस स्टैंड की वजह से इस refrigerator की लुक भी थोड़ी सी अट्रैक्टिव हो जाती है। अगर मैं वारंटी की बात करूं तो इस refrigerator पर हमें वन ईयर प्रोडक्ट वारंटी मिलती है और टेन ईयर्स की वारंटी कंप्रेसर पर मिलती है। इस refrigerator में हमें सोलर स्मार्ट का फीचर भी दिया गया है। अगर आपने अपने घर में सोलर पैनल लगाए हैं तो आप उस इलेक्ट्रिसिटी से भी इस refrigerator को रन कर सकते हो।
अब हम इस refrigerator के इंटरनल डिजाइन को देखते हैं। इस refrigerator में सबसे नीचे हमें 12.6 लीटर कैपेसिटी का वेजिटेबल बॉक्स दिया गया है और इस वेजिटेबल बॉक्स का जो कवर है वो एक इनोवेटिव पैटर्न का बॉक्स कवर है। ये बॉक्स कवर वेजिटेबल बॉक्स के अंदर ऑप्टिमम लेवल में मॉइस्चर को मेंटेन करता है, जिसकी वजह से हमारे वेजिटेबल्स और फ्रूट्स ज़्यादा दिनों तक फ्रेश रहते हैं। इसमें हमें एंटीबैक्टीरियल गैस्केट दी गई है, जिसकी वजह से इसे क्लीन करना इजी है और हमारा फूड ज़्यादा दिनों तक हाइजीन रह सकता है। इसके ऊपर हमें टफन्ड ग्लास की दो शेल्फ दी गई हैं। ये शेल्फ देखने में अट्रैक्टिव हैं और काफ़ी ड्यूरेबल हैं। कंपनी क्लेम करती है कि ये शेल्फ 175 केजी का वेट भी उठा सकती हैं। इन दोनों शेल्फ्स के बीच में जो डिस्टेंस है उसे हम अपनी नीड के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इन शेल्फ के ऊपर हमें कूल एंड फ्रेश जोन दिया गया है। कूल एंड फ्रेश जोन उन चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है जो हाईली पेरिशेबल होती हैं, यानी कि जो चीज़ें बड़ी जल्दी ख़राब हो जाती हैं। ये कूल एंड फ्रेश जोन बाकी fridge के कंपैरिजन में दो से तीन डिग्री ज़्यादा ठंडा होता है। इस कूल एंड फ्रेश जोन के ऊपर हमें freezer दिया गया है। अगर हम इस freezer को ध्यान से देखें तो इसकी बॉडी पर हमें व्हाइट कलर की कुछ लाइंस दिख जाएंगी। ये लाइंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। कंप्रेसर से जो ठंडी हवा आती है वो इन्हीं लाइंस के थ्रू इस freezer में आगे पीछे घूमती है और उसी ठंडी हवा की मूवमेंट से हमारा freezer ठंडा हो जाता है। यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जिसका आपने ध्यान रखना है। जब भी हम fridge से बर्फ निकालें तो हमने चाकू, पेचकस या चम्मच का इस्तेमाल नहीं करना है। बेसिकली अगर हम अपने refrigerator को प्रॉपरली डीफ्रॉस्ट ना करें तो उसमें काफ़ी बर्फ़ जम जाती है। ऐसी कंडीशन में जब हमें freezer से बर्फ़ की ट्रे बाहर निकालनी होती है तो वो आसानी से बाहर नहीं निकल पाती और उसे जल्दी बाहर निकालने के लिए बहुत से लोग पेचकस, चाकू या फिर चम्मच का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ऐसा करना हमारे refrigerator की हेल्थ के लिए हार्मफुल हो सकता है। अभी मैंने आपको बताया कि हमारे refrigerator के freezer में जो व्हाइट कलर की लाइंस आपको दिखती हैं, इनके बीच में ठंडी हवा मूव करती है। ये लाइंस काफ़ी डेलिकेट होती हैं। अगर चाकू, चम्मच या फिर पेचकस से बर्फ निकालते समय हम ज़्यादा ताकत निकाल दें तो इन लाइंस में कुछ क्रैक आ सकते हैं और वहां से हमारी एयर बाहर निकल जाएगी। और अगर ऐसा होता है तो आपको refrigerator में बार-बार गैस फिल करनी पड़ेगी। इसलिए मैंने आपको video के स्टार्टिंग में ही सजेस्ट किया था कि आप अपने refrigerator को एक दिन छोड़कर दूसरे दिन डिफ्रॉस्ट कर लें। अगर आप ऐसा करते हो तो आपके refrigerator के freezer में ट्रे के बाहर बर्फ डिपॉजिट नहीं होगी और वो आसानी से बाहर निकल आएगी। freezer के साथ हमें ब्लू और व्हाइट कलर के कॉम्बिनेशन में एक नॉब दी गई है और इस नॉब के साइड पर वन टू सेवन तक काउंटिंग लिखी गई है। इसे समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली इस नॉब को रोटेट करके हम अपने fridge के टेम्परेचर को सेट कर सकते हैं कि हमारा fridge ज़्यादा कूलिंग करे या फिर कम कूलिंग करे।
अगर हम इस नॉब को वन पर सेट करते हैं तो हमारा fridge सबसे कम कूलिंग करेगा और अगर हम इस नॉब को सेवन पर सेट करते हैं तो हमारा fridge सबसे ज़्यादा कूलिंग करेगा। तो सर्दियों में हमें इस नॉब को वन पर एडजस्ट कर देना चाहिए। मानसून सीजन में हम इस नॉब को थ्री पर एडजस्ट कर लेंगे और समर्स में हम इस नॉब को सिक्स या सेवन पर एडजस्ट कर सकते हैं ताकि हमें प्रॉपर कूलिंग मिल सके। और जब हमें डिफ्रॉस्ट करना हो तो हमें इस ब्लू कलर की नॉब को अंदर की तरफ प्रेस करना है। एक बात का और ध्यान रखें कि आप जहां पर भी इस refrigerator को रखोगे, इस refrigerator की बैक साइड और दीवार के बीच में थोड़ा सा डिस्टेंस रखना है। अगर आपने इस refrigerator को बिल्कुल दीवार के साथ चिपका कर रख दिया तो इस refrigerator की बैक साइड से जो हीट निकलेगी उसे बाहर जाने के लिए प्रॉपर स्पेस नहीं मिलेगा और आप महसूस करेंगे कि आपका refrigerator प्रॉपर कूलिंग नहीं कर पा रहा है। अगर आप प्रॉपर कूलिंग चाहते हैं और ये चाहते हैं कि आपके refrigerator की लाइफ भी लंबी हो तो आपने इस refrigerator की बैक साइड और दीवार के बीच में थोड़ा सा डिस्टेंस रखना है। अब हम इस refrigerator के डोर के डिजाइन को भी देख लेते हैं। सबसे नीचे हमें जो शेल्फ दी गई है इसमें हम एक लीटर की बोतल बड़ी आसानी से रख सकते हैं। इसके ऊपर जो हमें शेल्फ दी गई है उसमें दो लीटर्स की बोतल रख सकते हैं। उसके ऊपर हमें तीन हाफ शेल्फ दी गई हैं। इनमें हम मेडिसिन्स रख सकते हैं, चॉकलेट रख सकते हैं या फिर और भी अपनी नीड का कोई भी सामान रख सकते हैं। इस refrigerator में हमें डोर लॉक का फीचर भी दिया गया है। पावर कट के केस में हम इस refrigerator को होम इन्वर्टर पर भी चला सकते हैं। एक लाइन में कहूं तो LG का ये refrigerator फीचर्स के हिसाब से चीप एंड बेस्ट है और आप इसे बिना किसी कंफ्यूजन और डाउट के description में दिए लिंक से परचेज कर सकते हो। लेकिन description में जाने से पहले इस refrigerator के कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स देख लेते हैं। सबसे पहले बात पॉजिटिव पॉइंट्स की करते हैं। LG का ये refrigerator काफी ड्यूरेबल है। जिन लोगों ने LG का कोई प्रोडक्ट पहले यूज किया है वो जानते हैं कि LG के प्रोडक्ट कितने ड्यूरेबल होते हैं। पर्सनली मैं ऐसे बहुत से लोगों को जानता हूं जिनके घर में आपको हर एक चीज LG कंपनी की मिलेगी। ये लोग LG की क्वालिटी से इतने ज्यादा सेटिस्फाइड हैं कि हर एक चीज LG की ही परचेज करना चाहते हैं। और अगर मैं पर्टिकुलरली इस refrigerator की बात करूं तो ये refrigerator भी काफी ड्यूरेबल है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छी है। इस refrigerator का सेकंड पॉजिटिव पॉइंट है कि LG की आफ्टर सेल सर्विस बहुत अच्छी है। चाहे हम बात स्मॉल टाउन्स की करें या बड़े शहरों की, सभी जगह पर LG का सर्विस नेटवर्क बहुत अच्छा है। इस refrigerator का थर्ड पॉजिटिव पॉइंट है कि इस refrigerator की कूलिंग एफिशिएंसी बहुत अच्छी है। और इस refrigerator का फोर्थ पॉजिटिव पॉइंट ये है कि ये refrigerator बिल्कुल भी नॉइस प्रोड्यूस नहीं करता। इस refrigerator का फिफ्थ एडवांटेज ये है कि इस refrigerator की लुक बहुत अच्छी है और ये देखने में काफी अट्रैक्टिव है।
अब हम बात नेगेटिव पॉइंट्स की करते हैं। वैसे तो इस refrigerator में कोई भी बड़ा नेगेटिव पॉइंट नहीं है, लेकिन एक पॉइंट ऐसा है जहां पर मुझे कुछ इंप्रूवमेंट की जरूरत लगी। इस refrigerator में बेस में जो हमें ड्रॉर दिया गया है उसकी क्वालिटी थोड़ी सी और इंप्रूव की जा सकती थी। ये refrigerator अपने सेगमेंट में बेस्ट है। अब आप description में दिए लिंक से इस refrigerator को परचेज कर सकते हो। लेकिन अगर आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन या डाउट है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो। अगर video अच्छी लगी तो video को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.